हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं कि आप अच्छे होंगे। स्वागत है आपका मेरे YouTube channel basic maths on tips में। और इस वीडियो में मैं करूंगा profit परसेंट और loss परसेंट से रिलेटेड क्वेश्चंस। और इस वीडियो को देखने से पहले आप इसका पार्ट वन जरूर देखें, जिसमें मैंने कॉस्ट प्राइस क्या है, सेलिंग प्राइस क्या है और profit और loss को किस तरह से कैलकुलेट किया जाता है, तो वो आप जरूर देखें, तभी आपको ये वीडियो बहुत अच्छे से समझ में आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, पिछले वीडियो में हमने सीखा था कि profit और loss को किस तरह से कैलकुलेट करते हैं, तो मैं आपको दोबारा से बता देता हूँ। अगर हमें profit कैलकुलेट करना होता है तो उसके लिए फॉर्मूला होता है selling price minus cost price. मतलब सेलिंग प्राइस जो है वो बड़ा होता है कॉस्ट प्राइस से, उस केस में हमें profit होता है। उसी तरह से अगर हमें profit परसेंट निकालना हो तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, तो उसके लिए हमें टोटल profit को ऊपर लिखना होगा और अपॉन में लिखना होगा कॉस्ट प्राइस। जो भी हमारा कॉस्ट प्राइस होगा वो लिखेंगे और इनटू में करेंगे, यानी कि मल्टीप्लाई में करेंगे हंड्रेड। तो profit परसेंट निकालने के लिए आपको ये फॉर्मूले जो है वो यूज़ करना होगा, टोटल profit अपॉन में सीपी इंटू में हंड्रेड। और अगर हम बात करें loss परसेंट की, तो loss पहले हमें loss निकालना होता है, उसके बाद हमें loss परसेंट निकालना होता है। तो loss निकालने के लिए मैंने आपको पिछले वीडियो में फॉर्मूला बताया था कि loss निकालने के लिए हम कॉस्ट प्राइस में से सेलिंग प्राइस को लेस कर देते हैं। तो loss परसेंट अगर निकालना हो तो loss परसेंट में हम क्या करेंगे, जो भी टोटल loss है वो ऊपर लिखेंगे और अपॉन में सीपी इंटू में हंड्रेड। देखिए, अगर हमें profit परसेंट निकालना हो या loss परसेंट निकालना हो, दोनों ही केस में जो कॉस्ट प्राइस है वो अपॉन में आएगा। Profit परसेंट तभी निकल पाएगा जब हमारे पास profit होगा, और loss परसेंट तभी निकल पाएगा जब हमारे पास loss होगा। तो इसलिए हमें profit और loss का जो फॉर्मूला है वो भी हमें अच्छे से याद रखना है। तो profit परसेंट निकालने के लिए हमें profit चाहिए और loss परसेंट निकालने के लिए हमें loss चाहिए। तो चलिए इसके क्वेश्चंस करते हैं कुछ। देखिए, क्वेश्चन नंबर वन में हमें दिया है find the gain percent if CP is rupees three hundred and actual gain is rupees fifteen. तो हम गेन परसेंट बोले या profit परसेंट बोले, बात एक ही है, गेन को ही profit कहा जाता है। अब यहाँ पर हमें निकालना है गेन परसेंट, यानी कि हम क्या कह सकते हैं, हमें क्या निकालना है, profit परसेंट निकालना है। तो मैं profit परसेंट का फॉर्मूला अभी बताया था, या गेन परसेंट भी बोल सकता हूँ इसको मैं। तो गेन परसेंट का फॉर्मूला क्या बनेगा, यहाँ पर जो भी मुझे टोटल गेन हुआ है, यानी कि टोटल profit जो भी हुआ है, गेन लिखो या profit लिखो, यहाँ पे गेन लिखा है तो मैं गेन ही लिखूंगा, ठीक है। टोटल गेन अपॉन में कॉस्ट प्राइस इंटू में हंड्रेड, ठीक है। तो यहाँ पर गेन देखिए क्वेश्चन में गिवन है क्या, एक्चुअल गेन हमें रुपीज़ फिफ्टीन दिया हुआ है, तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि फिफ्टीन रुपीज़ का यहाँ पर गेन है।
अब हमें कॉस्ट प्राइस देखना है कि कॉस्ट प्राइस कितना हमारा, कॉस्ट प्राइस है यहाँ पर थ्री हंड्रेड रुपीज़। तो यहाँ पर कॉस्ट प्राइस की जगह पर हम लिखेंगे थ्री हंड्रेड और मल्टीप्लाई में यहाँ पर हंड्रेड। अब यहाँ दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल हो जाती हैं और थ्री की टेबल में फिफ्टीन जो है वो फाइव जा पे कट जाता है। तो इस तरह से जो आंसर आएगा वो हमारा परसेंट में आएगा। तो यहाँ हो गया फाइव परसेंट। तो यहाँ पर फाइव परसेंट का जो है गेन हो गया है। तो मैं एक बार और आपको बताता हूँ किस तरह से मैंने इसको सॉल्व किया। मुझे यहाँ गेन परसेंट निकालना था और गेन परसेंट का फॉर्मूला होगा total gain upon C P into hundred. तो गेन यहाँ पे गिवन था फिफ्टीन, वो मैंने लिख लिया। कॉस्ट प्राइस भी यहाँ गिवन था, वो मैंने लिख लिया यहाँ पर, और उसके बाद इंटू में हंड्रेड होता है और यहाँ पे सॉल्व किया दो जीरो से दो जीरो और थ्री की टेबल में फिफ्टीन जो है वो फाइव जा पे गया। तो इस तरह से फाइव परसेंट का जो है वो गेन आ जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब देखिए क्वेश्चन नंबर टू में हमें दिया है I bought a washing machine for rupees seven thousand five hundred and spend rupees five hundred on its cartage. तो मैंने एक वॉशिंग मशीन खरीदी जो कि सात हज़ार पाँच सौ रुपये की थी और उस पर पाँच सौ रुपये कार्टेज पर दिए। Due to some circumstances I was compelled to sell it for rupees six thousand, find my loss percent. तो किसी सर्कमस्टांसेस की, मतलब कुछ सर्कमस्टांसेस की वजह से वो बेचना पड़ा उसे सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का। तो loss परसेंट बताना है कितना होगा। तो loss परसेंट निकालने के लिए मैंने आपको पहले ही बताया कि हमें loss चाहिए, ठीक है। तो loss निकालना पड़ेगा पहले हमें, उसके बाद हमें loss परसेंट निकालना होगा। लेकिन loss निकालने के लिए हमें कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस को आपस में लेस करना होता है। तो कॉस्ट प्राइस में से loss तभी होता है जब कॉस्ट प्राइस हमारा बड़ा होता है। तो यहाँ पर हमें कॉस्ट प्राइस देखना पड़ेगा क्या है। तो यहाँ पर देखिए मशीन जो है वो सात हज़ार पाँच सौ रुपये की खरीदी है, लेकिन कार्टेज पर भी एक्सपेंस किया गया है। अब जो एक्सपेंस कार्टेज पर किया गया है वो हमारा यहाँ ओवरहेड एक्सपेंस है। अब ओवरहेड एक्सपेंस क्या होते हैं ये मैंने इसके फर्स्ट पार्ट में बताया है। तो अगर आपको पहली वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो आप इसको अच्छे से देख लीजिए ताकि आपको क्लियर हो जाए कि ये ओवरहेड एक्सपेंसेस और परचेज प्राइस क्या होता है। तो मैं आपको एक बार दोबारा से बताता हूँ कि जिस प्राइस पर हम किसी चीज़ को खरीद रहे हैं वो उसका परचेज प्राइस होगा और उसमें ओवरहेड एक्सपेंसेस को प्लस करके हम कॉस्ट प्राइस बनाते हैं। तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ कि मेरे पास कॉस्ट प्राइस निकालने के लिए क्या तरीका है। तो देखिए मैंने लिख लिया यहाँ पर, यहाँ पर मैंने लिखा परचेज प्राइस। तो परचेज प्राइस मेरा यहाँ पर क्या है, rupees seven thousand five hundred plus overhead expense, मतलब जो कार्टेज पर खर्च हुआ है वो इसका ओवरहेड एक्सपेंस है। जो भी खर्चा हम एक्स्ट्रा करते हैं किसी चीज़ को खरीदने के बाद उसे हम ओवर एक्सपेंसेस बोलते हैं। तो यहाँ पर अगर हम इन दोनों को ऐड कर देते हैं तो हमारे पास आ जाएगा इसका कॉस्ट प्राइस। तो यहाँ पर देखिए कॉस्ट प्राइस जो आ जाता है वो आ जाता है एट थाउजेंड रुपीज़। अब जो सेलिंग प्राइस है मशीन का वो मैं लिख लेता हूँ।
वो है मेरे पास सिक्स थाउजेंड रुपीज़। अब यहाँ पर देखिए कि मशीन जो है वो एट थाउजेंड रुपीज़ की पड़ी है, ठीक है, और बेच उसे दी सिक्स थाउजेंड की, तो इट, इस केस में हमें हो गया loss. तो मैं लिख सकता हूँ कि यहाँ पर मेरा कॉस्ट प्राइस जो है वो ग्रेटर देन है सेलिंग प्राइस से, और जब कॉस्ट प्राइस बड़ा होता है तो होता है loss. तो loss निकालने के लिए हम क्या करते हैं, कॉस्ट प्राइस में से सेलिंग प्राइस को लेस कर देते हैं। तो यहाँ कॉस्ट प्राइस है मेरा रुपीज़ एट थाउजेंड, उसमें से माइनस कर देंगे सेलिंग प्राइस जो कि है रुपीज़ सिक्स थाउजेंड, और दोनों को लेस करके आ जाता है रुपीज़ टू थाउजेंड, यानी कि टू थाउजेंड का हो गया loss. Loss निकालने के बाद ही हम loss परसेंट निकाल सकते हैं। तो loss परसेंट का फॉर्मूला क्या होता है, टोटल loss जितना हुआ है वो ऊपर अपॉन में सीपी मल्टीप्लाई में हंड्रेड। अब यहाँ पर हम वैल्यूज़ को पुट करेंगे और इसको सॉल्व करेंगे। तो loss जो है वो है यहाँ पर टू थाउजेंड का, और सीपी जो है वो है हमारा यहाँ पर एट थाउजेंड और मल्टीप्लाई में हंड्रेड। तो यहाँ देखिए, यहाँ पर थ्री ज़ीरो से यहाँ थ्री ज़ीरो मैंने ये काट दी और टू वन जा टू, टू फोर जा एट, ये आ गया आपका वन अपॉन फोर। अब फोर से ये हंड्रेड काट लेते हैं, या फिर टू से भी काट सकते हैं, मैं टू से काट लेता हूँ। टू फाइव जा टेन और यहाँ आ जाएगा टू टू जा फोर। अब फिर टू से मैं इस फिफ्टी को काटूंगा तो टू वन जा टू या टू टू जा फोर और टू फाइव जा टेन। तो इस तरह से मैं ये कह सकता हूँ कि यहाँ पर मुझे loss परसेंट हुआ है वो कितना हो गया, हाँ ट्वेंटी फाइव परसेंट का loss हो गया। चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं इसका। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री में हमें दिया है कि find the loss percent if the selling price is rupees twenty and the total loss is rupees five. तो यहाँ पर हमें loss परसेंट को कैलकुलेट करना है और सेलिंग प्राइस रुपीज़ ट्वेंटी है और टोटल loss जो है वो रुपीज़ फाइव का है। तो अगर आप ध्यान दें यहाँ पर हमें सेलिंग प्राइस गिवन है और हमें चाहिए कॉस्ट प्राइस, क्योंकि loss परसेंट निकालने के लिए जो फॉर्मूला होता है वो होता है टोटल loss अपॉन में सीपी इंटू में हंड्रेड। देखिए ये यहाँ पर मैंने बताया था आपको कि अगर मुझे loss परसेंट कैलकुलेट करना है तो टोटल loss ऊपर रखूंगा, जो क्वेश्चन में मुझे गिवन है यहाँ पर, देखिए टोटल loss तो मुझे गिवन है यहाँ पर, ये दिया है रुपीज़ फाइव। अच्छा नीचे हमें चाहिए सीपी। अब यहाँ पर दिया है सेलिंग प्राइस, सीपी तो दिया ही नहीं है, ये तो सेलिंग प्राइस दिया हुआ है यहाँ पे, एसपी दिया हुआ है यानी कि, और इनटू में हंड्रेड। हमारे पास यहाँ पर सीपी हमें पहले कैलकुलेट करना पड़ेगा तभी हम इसका आंसर निकाल पाएंगे। तो मैं यहाँ आपको कुछ फॉर्मूलाज बताऊंगा जिसकी सहायता से आप निकाल सकते हैं, कोई भी चीज़ मिसिंग होगी, ठीक है। तो मैं आपको फॉर्मूले बताता हूँ। तो देखिए ये जो चार फॉर्मूले मैंने यहाँ लिखे हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या है, अगर हमें सेलिंग प्राइस निकालना हो तो कॉस्ट प्राइस में profit को ऐड कर दो, ठीक है, और अगर loss दे रखा हो तो loss को लेस करके निकाल सकते हैं। profit का केस हो तो ये वाला यूज़ कर लो, loss का केस हो तो ये वाला यूज़ कर लो। उसके बाद अगर हमें कॉस्ट प्राइस निकालना है तो सेलिंग प्राइस में से profit को लेस कर दो, ठीक है, अगर loss दिया है तो वो ऐड कर दो। तो यहाँ पर अगर हम कंडीशन देखें तो देखिए यहाँ पर हमें loss दिया हुआ है और सेलिंग प्राइस दिया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए loss और सेलिंग प्राइस से सीपी कैसे निकालें। तो अगर हम देखें इसमें जो लास्ट वाला फॉर्मूला है ये इसका तरीका है निकालने का। कॉस्ट प्राइस निकालने के लिए हम क्या करेंगे, सेलिंग प्राइस और loss को ऐड कर देंगे, जिससे हमें कॉस्ट प्राइस पता चल जाएगा। ठीक है, तो इसी फॉर्मूले का यूज़ करके पहले मैं सीपी निकालूंगा और सीपी के बाद मैं loss परसेंट निकालूंगा। तो देखिए मैं यहाँ सबसे पहले लिख लेता हूँ कि मुझे दिया हुआ है यहाँ सेलिंग प्राइस जो है वो है रुपीज़ ट्वेंटी और loss जो है वो मुझे दिया है रुपीज़ फाइव। अब यहाँ पर मैं कॉस्ट प्राइस निकालने के लिए फॉर्मूला लिख लेता हूँ, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि सेलिंग प्राइस प्लस loss, अगर हम ये फॉर्मूला लगाएंगे तो हमें कॉस्ट प्राइस पता चल जाएगा। तो सेलिंग प्राइस है हमारा रुपीज़ ट्वेंटी और loss जो है वो है हमारा रुपीज़ फाइव। तो जब दोनों को ऐड कर देते हैं तो बन जाता है रुपीज़ ट्वेंटी फाइव। यहाँ पर कॉस्ट प्राइस जो है हमारा बन जाता है ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का। अब मुझे निकालना है loss परसेंट। तो loss परसेंट निकालने के लिए क्या करते हैं हम, जो भी टोटल loss है वो ऊपर लिखना है, अपॉन में करना है सीपी और मल्टीप्लाई में करना है हंड्रेड। यहाँ पर अगर हम इसको सॉल्व करें आगे तो देखिए टोटल loss जो है वो यहाँ दिया हुआ हमें कि वो रुपीज़ फाइव है, तो फाइव लिख लिया। कॉस्ट प्राइस जो है वो अभी भी निकाला है मैंने, वो है रुपीज़ ट्वेंटी फाइव और मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। तो यहाँ फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। ठीक है, अब फाइव की टेबल, टेबल में हंड्रेड आएगा तो कितने पे आएगा, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, ये ट्वेंटी पे आ रहा है। तो वन इंटू ट्वेंटी जो है वो कितना बन गया हमारे पास, ट्वेंटी परसेंट बन गया। तो इसका मतलब ट्वेंटी परसेंट जो है उसका राइट आंसर है, यानी कि loss परसेंट जो है वो ट्वेंटी परसेंट हुआ है। तो नेक्स्ट वीडियो हम सीखेंगे कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस को निकालना, अगर हमें गेन परसेंट और loss परसेंट ऑलरेडी गिवन है। और इस वीडियो में अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करें, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।